हाई आए हमारियान आए दोस्टों वीडियो की सुरुवात करते हैं आज हम सीकने वाले हैं संटेंस को कैसे बनाया जाए सेंटेंस को बनाने के लिए पुछ ही कुछ ही रूल्स जानना ज़रूर है जैसे हम कुछ रूल्स जानते हैं त configur उद्विडि लगने लगती है तो आज आज में आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि sentence को कैसे बनाया जाए हम सोच लेते हैं इंगलिज सिखने के लिए कुछ rules grammar जाना ज़रूरी है तो आज में आप लोगों सेंटेस बनाने सिखाने वाला हूं क्या है सब्जेक्ट किसे कहते हैं सब्जेक्ट का मतलब हम अक्सा सोचते हैं कि सब्जेक्ट का मतलब होता है हिस्टी जोग्रोपी साइंस इत्यादी पर ऐसा नहीं है यह सब्जेक्ट है लेकिन इंग्लिस क्रामर रूल में सब्जेक्ट का मतलब होता है करता कि किसी भी काम को वाला ही सब्जेक्ट कहलाता है जैसे मनें जाता हूं तो यहां कुण कर रहा हूं में कर ता हूं मैं सब्जेक्ट हूं इंगलिस क्या होगा आई गो यानि या पर इसाचता हूं तुम जाते हो मैं तुम या Rahul सब्जेक्ट है English grammar rule में subject दो परकार होते हैं किस सब्जेक्ट और दूसरा है plural subject आए देखते हैं दोस्तों similar subject क्या-क्या है आई-going मतलब होता है मैं और मुझे यू मतलब होता है तुम और तुमें मतलब होता है वह और उसे या किस के लिए परियोग होता है या बोई यानि लड़का के लिए परियोग होता है उसके बाद है सी मतलब भी होता है वहां और उसे या गर्ल यानि लड़की के लिए परियोग में लाए जाता है उसके बाद क्या है इट मतलब होता है यहां इसके बाद क्या है कोई भी नाम नाम यानि अज तुम्हें डे मतलब होता है वे और उन्हें उछीता नाम दो नाम जहाओ जिसे अजय और बिजय यह भी फुल्रओं में क्या है एस लगा हुआ यानि बहुत सारे लडके यहां यह सब्जेक्च में औरिन शुक 你 में जाता हूं इसका इंगलिस अभी सब्जेक्ट है तो आज हम लोग का सब्जेक्ट टोपी किलियर हुआ तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा सब्जेक्ट क्या है सब्जेक्ट क्या है किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ड ही सब्जेक्ट है अब हम सीखने वाले हैं हेल्पिंग भर्व क्या है तो लेक INTERDI generations में बोलेंगे आई केयं और यह दोनों ही सायवीक Дав और पह्ने यसा जरते हुशी ह्याद कि लेकेंस में यूटा है उड़ी आरने है के दोस्तों रह देखते हैं तो तो मेरा पहला है, is, is मतलब है, है, mm मतलब है, हू, r, r मतलब होता है, ho, was, where मतलब था, will, sell मतलब गा, has, have मतलब चुका है, pass है, head मतलब चुका था, pass था, can, can मतलब होता है, सकता है, और भी देखते हैं दोस्तो, may, may मतलब सायद सकना, should, should मतलब चाहिए होता है, would, would मतलब गा होता है, could, could मतलब सका होता है, might, might मतलब सायद सकता हो सकता है, must, must मतलब जरूर चाहिए, be, be मतलब होना है, ये सभी sentence के last में यूज होते हैं, ये सभी helping verb हैं, दोस्तो अभी तक हम लोगोंने सीखा subject क्या है और helping verb क्या है किसी भी sentence का पहला word ही subject है और उस sentence का लास्ट word helping verb है जैसे मैं जा सकता हूँ इसमें मैं subject है और सकता हूँ helping verb है जा सकता हूँ का English होगा I can go इसमें I subject है और can helping verb है अब हम सीखने वाले हैं दोस्तों भर्ब क्या है भर्ब किसे कहते हैं भर्ब का मतलब होता है किरिया कामकार्य किसी भी सब्जेक्ट दोरा जो काम का किया जाना काम का होना या काम को करता है उसी काम को हम भर्ब कहते हैं जैसे मैं जाता हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जाता हूँ, यह जाना काम है, यही आपका कारिय किरिया भर्व है, इंगलिस में बहुत सारे भर्व है, भर्व ही बहुत ही important है, जैसे आना, जाना, खाना, पीना, हसना, रोना, लेना, देना, पढ़ना, सब ही आपका भर्व इंग्लिज में जितना ना वाले सब्द आते हैं सभी भर्व है आए दोस्तों देखते हैं भर्व कितने परकार कितने रूप होते हैं भर्व के पांच परकार होते हैं भर्व के पांचों रूप इस परकार है भर्व वन यानि पर्जेंट भर्व टू यानि पास्ट भर्व थ में उसका गोन मतलब गया था यह गया है यह भर्व 3 में गो इंग यानि जा रहा यह जा रहा था यह आपका हुआ भर्व 4 में और गोज यानि जाता है यह भर्व 5 में और एक भर्व देखते हैं ask मतलब पूछना ये भर्व 1 में ask मतलब पूछा ये भर्व 2 में ask मतलब पूछा ये भर्व 3 में asking पूछ रहा ये भर्व 4 में और ask यानि पूछता है ये भर्व 5 में आएगा तो दोस्तों अभी तक हम लोग ने सीखा subject क्या है, helping verb क्या है और भर्व क्या है जैसे में जा सकता हूँ इसमें I यानि में subject है सकता हूँ can helping verb है जाना go verb है अब हम लोग सीखेंगे object क्या है object किसे कहते हैं कोई भी चीज वर्ष्टू जिस पर भर्व का परवाव परता है उसे object कहते हैं भर्व की पहचान हो जाने के बाद भर्व से कहां क्या किसको जैसे प्रस्ण पर जो उतर मिलता है उसे हम object कहते हैं जैसे राहूल क्रिकेट खेल सकता है राहूल कैन प्ले क्रिकेट राहूल क्या खेल सकता है क्रिकेट खेल सकता है या क्रिकेट ही आपका object हुआ और एक sentence डेखते हैं वह English पर सकता है, यानि वह अंग्रेजी पर सकता है, इसे English में बोलेंगे, He can read English, वह आपका यानि यानि ही आपका सब्जेक्ट हुआ, सकता है यानि, Can आपका helping भर्भ हुआ, read यानि परना आपका भर्भ हुआ, और क्या पर सकता है? English यानि अंग्रेजी यह आपका object हुआ आएए दोस्तों सीखते हैं English में sentence को कैसे बनाया जाए सबसे पहले आपको एक rule यार रखना होगा सबसे पहले क्या होगा rule के अनुसार subject होगा, उसके बाद क्या होगा helping verb होगा, उसके बाद क्या होगा verb होगा, और उसके बाद क्या होगा object होगा subject को सोट में as, helping verb को hb verb को b, और object को o लिखते हैं चलिए सीखते हैं English में sentence बनाना तो rule यार रखेंगे, सबसे पहले क्या होगा subject, उसके बाद helping verb, उसके बाद verb और उसके बाद object होगा आए हिंदी का sentence लेते हैं, मुझे फल खाना चाहिए, rules के अनुसार सबसे पहले क्या होगा, subject subject क्या क्या होता है, हम तुम यह हुआ, तो मुझे, यहाँ पर क्या है subject मुझे, जो sentence में पहला हो यह sentence में पहला क्या है, मुझे वही subject है, मुझे का English होगा, आई, उसके बार rules में क्या है, helping verb, helping यहाँ पर क्या है, helping verb होता है क्या है, जो sentence में last में, sentence में last में कुछ भी हो सकता है, सकता है चाहिए, चुका है, चुकी है गाह है, जरूर चाहिए तो यहाँ पर क्या है, चाहिए चाहिए क्या होगा, should तो I के बाद क्या लिखेंगे हम लिखेंगे should उसके बाद क्या है उसके बाद है भर्ब भर्ब क्या है भर्ब वही होता है आना जाना खाना पीना रोना यहां पर क्या है भर्ब यहां भर्ब है खाना खाना का इंगलिस होगा it I should के बाद लिखेंगे भर्ब it उसके बाद क्या आता है object object क्या है जो भर्व के प्रस्ण का उत्तर हो मुझे क्या खाना चाहिए मुझे फल खाना चाहिए यहां फल object है यानि जो बच गया वही object है तो फल का इंगलीज होगा fruit I should eat fruit एक हिंदी का sentence लेते हैं जैसे तुम cricket खेल सकते हो इसमें सबसे पहले क्या लिखना है subject सकते हो इसे इंगलीज में क्या बोलेंगे can उसके बाद क्या है भर्व भर्व क्या लिखेंगे खेलना यानि भर्व होगा खेलना खेलना का होगा English play you can play और object होगा cricket यानि आपका sentence बन गया you can play cricket दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा comment box में जरूर बताएं और आपके लिए एक homework है यहां दो sentence बनेगा सभी आलक किया हुआ है subject helping verb verb और object तो comment box में दो sentence बना के जरूर दिखाएं या जो भी word दिया हुआ है so thank you and bye वीडियो को like करें subscribe करें